Bihar matric inter प्रोत्साहन योजना में बहुत सारे छात्रों को वहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है कि उनका जो आवेदन है वहाँ पे रिजेक्ट हो जा रहा है। कुछ इस तरीके का जो वहाँ पे मैसेज है वहाँ पे उनको देखने को मिलता है, rejected by pfms, यानी कि उनका जो pfms है उसको वहाँ पे रिजेक्ट कर दिया जा रहा है। रीजन में आप लोगों को बताया जा रहा है कि uid never enable for DBT, यानी कि इनका जो आधार कार्ड है वो कभी भी जो है डीबीटी के लिए इनेबल नहीं किया गया है, तो किसी भी sarkariyojana का जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में नहीं आएगा। सेम इंटर का है और सेम आप लोग यहाँ पे जो है मैट्रिक वाले में भी यही दिक्कत आ रहा है कि उनका यहाँ पे शो कर रहा है कि आप लोग का जो है यूआईडीआई कभी भी इनेबल नहीं किया गया है डीबीटी के लिए। तो सबसे पहले ये जो प्रॉब्लम है ये क्यों आ रहा है, तो मैं आप लोग को बता दूं कि अगर आप लोग का जो बैंक अकाउंट है वो एनपीसीआई से लिंक नहीं रहता है, वो आधार सीडिंग नहीं रहता है, तो ऐसे में आप लोग यहाँ पे जो पैसा है वो आप लोग को नहीं दिया जाएगा। सरकार की तरफ से एक नियम निकाला गया है कि आपके पास कितना भी बैंक अकाउंट है उनमें से कोई एक बैंक अकाउंट जो है वो आपके आधार के साथ जो है सीडेड यहाँ पे कर दिया जाएगा और सीडिंग करने के बाद उसी में जो है सभी sarkariyojana का जो पैसा है वो आप लोग को मिलेगा। तो आपके पास जो बैंक अकाउंट है वो आप लोग का अभी जो है आधार सीडिंग नहीं हुआ है, इस कारण से ये जो है प्रॉब्लम आप लोग का आ रहा है। आधार सीडिंग एक अलग चीज़ है और जो आप लोग का आधार लिंक है वो एक अलग चीज़ है। आधार सीडिंग का मतलब ये होता है कि आप लोग का जो बैंक अकाउंट है उसको डीबीटी इनेबल कर दिया जाता है, उसको एनपीसीआई लिंक कर दिया जाता है। तो इसी के कारण से जो आप लोग का आवेदन है उसको यहाँ पे रिजेक्ट किया जा रहा है। तो अब बहुत सारे छात्र पूछ रहे हैं कि इसका सॉल्यूशन क्या है, इसको किस तरीके से हम जो है यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं, इसके बारे में आप हमें बताइए। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग का जो है अगर स्टेटस में कुछ इस तरीके से शो करता है तो आपको करना क्या है, आप लोग का जो बैंक अकाउंट है उसको डीबीटी इनेबल करवाना है। डीबीटी इनेबल करवाने के लिए आपको करना क्या है, आपको सीधे अपने ब्रांच में जाना है। जहां पे भी आप लोग का बैंक अकाउंट खुला हुआ है उस ब्रांच में आप जाइएगा और बोलिएगा कि हमको जो है एनपीसीआई लिंक करवाना है या फिर जो है हमारा अकाउंट जो है उसको डीबीटी इनेबल करवाना है। तो वो आप लोग को जो है एक फॉर्म देंगे। फॉर्म में जो है आप लोग का आधार कार्ड और पैन कार्ड का जो आप लोग का फोटो कॉपी है वो आप लोग को वहाँ पे लगाना होगा। उस फॉर्म को आप लोग को भरना है और उस फॉर्म को आप लोग वहाँ पे जो है ब्रांच में जमा कर देना है। ब्रांच में जमा होने के बाद आप लोग का जो है लगभग 10 से 15 दिन का आप लोग का समय लगता है। उसके बाद आप लोग का जो डीबीटी इनेबल है वो अकाउंट यहाँ पे कर दिया जाता है। अब यहाँ पे जो है एक और प्रॉब्लम होता है कि आप लोग जब यहाँ पे जो है फॉर्म जमा करते हैं तो कभी जो है बैंक वाले यहाँ पे जो है इनेबल नहीं करते हैं, कभी जो है उनसे इनेबल नहीं हो पाता है। तो इस कारण से जो है बहुत सारा परेशानी आप लोग का होता है और आप लोग का जहाँ पे डीबीटी लिंक है वहाँ पे नहीं हो पाता है। तो इसका भी एक सोल्यूशन है कि अगर आप लोग का जो है कुछ इस तरीके का एरर आ चुका है तो आपको करना क्या है, जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट है वो आप लोग यहाँ पे खुलवा लीजिए। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में जब आप यहाँ पे अकाउंट खुलवाइएगा तो वो ऑटोमेटिकली जो है डीबीटी लिंक आप लोग यहाँ पे कर दिया जाता है। यानी कि सरकार ने जो है एक सिस्टम बना रखा है कि अगर आप लोग का जो है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में अकाउंट होता है तो डायरेक्टली जो है आप लोग का जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट है उसको यहाँ पे डीबीटी इनेबल कर दिया जाएगा और उसमें जितना भी आप लोग का पैसा है वो उसी में आएगा। तो ये जो है आप लोग का एक नियम है। तो आप लोग जो है अपना जो अकाउंट है उसको इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में खुलवा लीजिए, सारा जो प्रॉब्लम है वो एक बार में यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा, आप लोग को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है।
अब मान लीजिए कि अगर आप लोगों ने जो है अपना इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में अपना अकाउंट खुलवा लिया है तो अब आपको जो है इसका सुधार किस तरीके से करना है, यानी कि यहाँ पे जो रिजेक्ट हुआ है इसको आप किस तरीके से सुधार पाइएगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आप लोग जब यहाँ पे अकाउंट खुलवाइएगा तो 10 से 15 दिन जो है आपको इंतजार करना है। 10 से 15 दिन के बाद ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पे सुधार आप लोग का कर दिया जाएगा। और अगर मान लीजिए 10 से 15 दिन के बाद आप लोग का सुधार नहीं होता है तो ऐसे में आपको करना क्या है, आपने मैट्रिक के लिए अप्लाई किया है या फिर इंटर के लिए अप्लाई किया है तो आपको करना क्या है, आप जो सीधे अपने गूगल में जाइएगा। गूगल में जाने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जो है वाई टी सी जो लिखा हुआ है इसको आपको जो अपने गूगल में लिखना है। सबसे पहले जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पे आना है। थोड़ा सा आप नीचे आइएगा, यहाँ पे देखिए Bihar inter pass scholarship और यहीं पे जो है Bihar matric pass scholarship यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इस पे आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से पोस्ट ओपन होगा। आप लोग को नीचे करना है, आपको सबसे नीचे आना है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स का आप लोग का ऑप्शन है और यहाँ पे फॉर करेक्शन का जो है एक लिंक मिलेगा, क्लिक करके आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग का जो ग्रेवियंस वाला एक ऑप्शन है वो आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। सेम इंटर में आप आइएगा, इंटर में अगर आपको करना है तो इंटर वाला यहाँ पे जो वेबसाइट है उसको आप यहाँ पे ओपन कीजिएगा। इसमें जो है ग्रेवियंस का एक ऑप्शन मिलेगा, तो इसमें देखिए ऊपर में ही आप लोगों को ग्रेवियंस का जो है एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। हालांकि अभी जो ये आप लोग का ओपन नहीं हो रहा है, लेकिन जब यहाँ पे ये ओपन होना शुरू हो जाएगा तो यहाँ से आप लोग को जो है अपना एक शिकायत जो है वो आप लोग को यहाँ पे दर्ज करना है। शिकायत दर्ज करने के बाद आप लोग यहाँ पे जो आवेदन है उसको यहाँ पे ठीक कर दिया जाएगा। हालांकि जब आप यहाँ पे अकाउंट खुलवाते हैं तो 10 से 15 दिन आप लोग यहाँ पे इंतजार करना होगा, उसके बाद ही आप लोग को ये जो ग्रेवियंस यहाँ पे करना है। नहीं तो उससे पहले भी कीजिएगा तो कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन जब भी आप यहाँ पे अकाउंट खुलवा लेते हैं उसके बाद ही जो ये ग्रेवियंस वाला ऑप्शन है इसको आप यहाँ पे यूज कीजिएगा। तो उसके बाद आप लोग को यहाँ पे जो है ग्रेवियंस डाल देना है कि आप लोग का जो अकाउंट है वहाँ पे सुधार हो चुका है, आपने नया अकाउंट यहाँ पे खुलवा लिया है और सारा डिटेल आप लोग यहाँ पे डाल दीजिएगा, आप लोग यहाँ पे सुधार हो जाएगा। तो ये जो है आप लोग का पूरा प्रोसेस यहाँ पे रहने वाला है। अगर आप मैट्रिक के लिए कर रहे हैं या फिर इंटर के लिए कर रहे हैं, कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे आएगा। सबसे पहले टाइप में स्टूडेंट रहने देना है, अपना होम डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पे जो है ग्रेवियंस में देख पाओगे request to change bank account number, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे अपना डिटेल डालना है कि मेरा जो है बैंक अकाउंट गलत हो चुका था, मैंने जो दोबारा यहाँ पे जो है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में अपना अकाउंट खुलवाया है। ये आप यहाँ पे लिखिएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर डालिएगा, अपना जो बैंक अकाउंट का डिटेल है उसको आपको यहाँ पे जो है अपलोड करना है और सबमिट पे क्लिक कीजिएगा, आप लोग का फॉर्म यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। तो ये जो है पूरा प्रोसेस आप लोग यहाँ पे रहने वाला है। मैंने आप लोग यहाँ पे लाइव दिखा दिया है। इसी तरीके से आप लोग को सुधार करना है और यही जो है आप लोग का सुधार का मात्र एक तरीका यहाँ पे रहने वाला है, मैंने आप लोग यहाँ पे बता दिया है। तो जल्दी से आप लोग जो है अपना सुधार करवा लीजिए। अब दोस्तों अगर आप लोग को जो छोटा बड़ा हर एक अपडेट जो है सबसे पहले चाहिए और सारा अपडेट का जो यहाँ पे नोटिफिकेशन हो गया या फिर जो भी अपडेट है वो आपको जल्दी से जल्दी और सही चाहिए तो आप लोग हमारा टेलीग्राम और व्हाट्सएप का जो ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लीजिए। दोनों का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से क्लिक करके आप टेलीग्राम में भी ज्वाइन हो सकते हैं या फिर जो है आप व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। कहीं पे भी आप ज्वाइन कर लीजिए, आपको हर एक अपडेट जो है सबसे पहले मिल पाएगा, क्योंकि वहां पे छोटा बड़ा जो भी अपडेट होता है मैं वहां पे सबसे पहले डालता हूं। तो जरूर आप लोग यहाँ पे ज्वाइन करिए। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।